हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस है हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूँगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें WhatsApp के ज़रिए, सिगनल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायर शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स की बात की जाए तो आप यहाँ पर देख पाएंगे इनकी फिंगर्स काफ़ी अच्छी लेंथ में है और सभी फिंगर्स के बीच में कुछ हल्के गैप्स बनते हुए आप देख पाएंगे। कुछ इस तरह के गैप्स आपको इनकी सभी फिंगर्स के बीच में नज़र आ रहे होंगे। इस तरह के गैप्स का होना नेटिव को काफ़ी इंडिपेंडेंट स्वभाव का बनाता है। ऐसे व्यक्ति थोड़े रिबिलियन नेचर के होते हैं, थोड़ा ज़िद्दी स्वभाव भी ऐसे नेटिव का आपको देखने को मिलेगा। लेकिन ऐसे व्यक्ति अपनी मनमर्जी के मालिक होते हैं, जो काम करने की ठान लेते हैं फिर उसको कर कर ही दम लेते हैं। कुछ इस तरह का स्वभाव यहाँ पर इनका नजर आता हुआ। अगर हम इनकी तर्जनी उंगली यानी गुरु फिंगर की बात करें तो आप यहाँ पर देख पाएंगे इनकी जो बृहस्पति की फिंगर है काफ़ी अच्छी लेंथ में है, बिल्कुल स्ट्रेट है, जिसकी वजह से नेटिव की लीडरशिप क्वालिटीज़ काफ़ी अच्छी होती हैं। ऐसे व्यक्ति दूसरों को गाइड करने वाले होते हैं। एक बहुत ही अच्छी पर्सनैलिटी, एक नॉलेजेबल टाइप की नेचर ऐसे व्यक्ति की रहती है। और ऐसे व्यक्ति जिनकी यह फिंगर अच्छी हो, मिडिल एज के बाद स्पिरिचुअलिटी की तरफ भी इनका झुकाव आपको देखने को मिलेगा। अगर हम इनकी शनि फिंगर की बात करें तो काफ़ी अच्छी लंबाई में शनि फिंगर यहाँ पर नज़र आ रही है और शनि फिंगर का अच्छी लेंथ में होना, स्ट्रेट होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफ़ी हार्डवर्किंग होगा। ऐसे व्यक्ति डिसिप्लिन्ड होते हैं, एक न्यायप्रिय और अनुशासन प्रिय टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी। और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में काफ़ी अच्छी तरक्की कर पाने में भी ऐसे व्यक्ति ज़रूर कामयाब होते हैं। अगर इनकी सूर्य फिंगर की बात करें तो आप देख पाएंगे सूर्य फिंगर यहाँ पर लंबाई में इनकी तर्जनी से भी थोड़ा अधिक नजर आ रही है। इस तरह की लंबी सूर्य फिंगर का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफी क्रिएटिव नेचर का रहेगा, बहुत अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती हैं। लेकिन साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति जिनकी सूर्य फिंगर अधिक लंबाई में होती है, थोड़े रिस्क टेकर स्वभाव के देखे जा सकते हैं। ऐसे व्यक्ति जीवन में रिस्क लेने से नहीं घबराते। कई बार तो अपनी धन की इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी इनको रिस्क लेते हुए देखा जा, जा सकता है। ऐसे व्यक्ति कई बार अपने धन को ऐसी जगहों पर इन्वेस्ट कर देते हैं जहां पर लॉस की संभावनाएं हों, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, मल्टी लेवल मार्केटिंग्स हैं। ऐसी चीज़ों की तरफ नेटिव का रुझान आपको देखने को मिल सकता है। अदरवाइज काफ़ी क्रिएटिव टाइप की नेचर, काफ़ी अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज ऐसे व्यक्ति के भीतर आपको देखने को मिलेंगी। अगर हम इनकी मरकरी फिंगर की बात करें तो आप देख पाएंगे मरकरी फिंगर लंबाई में काफ़ी अच्छी है, सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंज तक पहुंचती हुई लंबी मरकरी फिंगर का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स काफ़ी अच्छे रहेंगे। ऐसे व्यक्ति का बिजनेस एक्यूमेन भी स्ट्रांग होता है। ऐसे नेटिव अपने जीवन में स्ट्रांग कम्युनिकेशन स्किल्स और अच्छी कैलकुलेशंस की वजह से ही तरक्की करते हैं। यहाँ पर आप देख पाएंगे इनका जो मरकरी माउंट का एरिया हल्का सा लो सेट भी होता हुआ आपको नजर आएगा। अगर हम एक लाइन ड्रॉ करते हैं तो आपको कुछ इस तरह की एक रेखा बनती नजर आएगी, जिसमें आप देख सकते हैं इनका जो मरकरी माउंट है, जो मरकरी फिंगर है, थोड़ा नीचे से शुरू होती हुई कंपैरेटिवली यह इनकी सूर्य फिंगर है, यह शनि की और यह बृहस्पति की, तीनों के मुकाबले आपको यह फिंगर थोड़ा नीचे से शुरू होती हुई नजर आएगी, जिस वजह से थोड़ी शाई नेचर रह सकती है। अदरवाइज कम्युनिकेशन स्किल्स में यहाँ पर किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नजर नहीं आ रही। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनके सभी माउंट्स को, उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे इनका जो गुरु पर्वत का एरिया है काफी उभरा हुआ। यह माउंट जिन लोगों का उठा हुआ रहता है ऐसे व्यक्ति ज्ञानवान होते हैं, एक नॉलेजेबल टाइप की पर्सनैलिटी, साथ ही साथ स्पिरिचुअल माइंडेड होते हैं, धर्म कर्म के कामों में रुचि लेने वाली पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी। साथ ही साथ आप देख सकते हैं कुछ ऐसी आड़ी रेखाएं यहाँ पर आपको नजर आ रही होंगी। इन रेखाओं को हम लाइंस ऑफ सिंपैथी कहते हैं। यहाँ पर ऐसी रेखाओं का होना नेटिव को सिंपैथेटिक स्वभाव का बनाता है। ऐसे व्यक्ति दूसरों के प्रति हमदर्दी भरा रवैया रखने वाले होते हैं, दूसरों की मदद करने वाले होते हैं। आप यहाँ पर देख पाएंगे कुछ रेखाएं यहाँ से नीचे से ऊपर की तरफ चलती हुई, इन रेखाओं को प्रोग्रेस लाइंस के नाम से जाना जाता है और जिनके हाथ पर ऐसी रेखाएं गुरु पर्वत पर मौजूद होती हैं, ऐसे व्यक्ति डेफिनेटली अपने जीवन में बहुत अच्छी तरक्की कर पाने में कामयाब रहते हैं। भले ही जीवन के शुरुआती दौर में इन्हें थोड़ी संघर्ष अधिक देखने को मिलती है, लेकिन ऐसे व्यक्ति अपनी लाइफ में आगे चलकर बहुत अच्छी प्रोग्रेस कर पाने में जरूर कामयाब होते हैं। आप यहाँ पर देख पाएंगे इनके शनि पर्वत को यह माउंट आपको दबता हुआ नजर आएगा और इस माउंट का दबना जीवन में संघर्ष को बढ़ाता है। ऐसे व्यक्ति जिनका शनि पर्वत दबता है, इन्हें अपने कंफर्ट जोन से निकल कर भी काम करना पड़ता है। काफी अधिक मेहनत शुरुआती दौर में अपने करियर के ऐसे व्यक्ति को करनी पड़ती है, लेकिन आगे चलकर ऐसा व्यक्ति बहुत अच्छी प्रोग्रेस भी पाता है। आप देख सकते हैं प्रोग्रेस लाइंस इनके हाथ में है, साथ ही साथ यहाँ पर आपको इनके हाथ में एक अच्छी और लंबी भाग्य रेखा भी नजर आ रही होगी। यहाँ से चलने वाली यह रेखा आप देख पाएंगे कुछ इस तरह से इस एरिया तक, और यहाँ से थोड़ी ओवरलैपिंग के साथ यह रेखा आपको आगे बढ़ती नजर आएगी। बीच में कुछ गैप्स का होना, कुछ इस तरह की ओवरलैपिंग्स का होना थोड़ी स्ट्रगल को बढ़ाता है। जीवन में उतार चढ़ाव रहते हैं, लेकिन इस रेखा का मौजूद होना ही अपने आप में बहुत अच्छा और उत्तम माना जाता है। आप देख सकते हैं इनके हाथ में बहुत अच्छा मनी ट्रायंगल भी बनता हुआ। यह जो एक ब्रांच है यह इनकी भाग्य रेखा के साथ जुड़ती हुई, और यह रेखा इस तरह की रेखाएं जब भाग्य रेखा के साथ जुड़ती हैं तो यह ब्रांचेस नेटिव के भाग्य को और भी बेहतर करती हैं। और यह रेखा आप देख सकते हैं जो ऊपर की तरफ चल रही है, यहाँ तक पहुंचती हुई भाग्य रेखा है। यह रेखा मस्तिष्क रेखा है और यह तीसरी रेखा जिसको मरकरी लाइन कहते हैं यह भी मौजूद है। तीनों रेखाएं मिलकर यह जो ट्रायंगल क्रिएट कर रही हैं, इस ट्रायंगल को मनी ट्रायंगल का नाम दिया जाता है। और हाथ में मनी ट्रायंगल का होना नेटिव को जीवन में काफ़ी अच्छा धन कमाने के मौके देता है। साथ ही साथ ऐसा व्यक्ति जीवन के आगे बढ़ते हुए जीवन के जो लास्ट वाले ईयर्स होते हैं वहां तक पहुंचते पहुंचते काफ़ी अधिक पैसा इकट्ठा कर लेता है और काफ़ी रिच हो जाता है। आप सूर्य की बात करें तो आप देख पाएंगे इनका जो सूर्य पर्वत है हल्का सा फ्लैट और दबा हुआ देख पाएंगे, और सूर्य माउंट के ऊपर कुछ रेखाएं सूर्य रेखा को काटती हुई भी नजर आ रही हैं। आपको दिखाना चाहूंगा यह इनके हाथ में सूर्य रेखा है और यह एक रेखा कुछ इस तरह से काटती हुई जा रही है, जिस वजह से नेटिव को जीवन में यश मिलने में कमी रहेगी। इस माउंट का दबना भी यश को कम करता है। ऐसे व्यक्ति जिनका सूर्य का एरिया इस तरह से नजर आए, इस तरह की फॉर्मेशन में सूर्य रेखा कट रही हो, दूसरों के लिए कितना भी काम कर लें, दूसरों की कितनी भी हेल्प कर लें, बदले में कोई एप्रिसिएशन या रिवार्ड नहीं मिल पाता, जिसे हम यश की कमी कह सकते हैं। आप देख सकते हैं इनके मरकरी माउंट को, यहाँ पर भले ही थोड़ा सा लो सेट माउंट है, लेकिन काफ़ी सारी इस तरह की खड़ी रेखाएं आपको इनके बुध पर्वत के ऊपर नजर आएंगी। इस तरह की रेखाओं का होना बहुत ही अच्छा माना जाता है। इन रेखाओं को हीलिंग लाइंस के नाम से जाना जाता है। हाथ में ऐसी रेखाएं हों तो ऐसा व्यक्ति हमेशा दूसरों की हेल्प करने वाला होता है। अपने शब्दों से, अपने कर्मों से, अपनी सलाह या कंसल्टेशन के जरिए लोगों की प्रॉब्लम्स को दूर करने वाली पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी। इस तरह की रेखाओं का होना नेटिव को काफ़ी भाग्यशाली भी बनाता है।
आप देख सकते हैं इनकी लाइन ऑफ हार्ट को, यहाँ पर इनकी जो हार्ट लाइन है कुछ इस तरह से आगे बढ़कर दो भागों में बट रही है। यहाँ पर आकर आप देख पाएंगे यह इस तरह से एक वी टाइप का सिंबल बनाती हुई नजर आ रही है। इस तरह के चिन्ह को विष्णु चिन्ह के नाम से जाना जाता है। हथेली में ऐसा विष्णु चिन्ह बन रहा हो तो ऐसा व्यक्ति अगर अपने जीवन में ईमानदारी के रास्ते पर चलता रहे तो बहुत अच्छी तरक्की जरूर पाता है। लेकिन इसके बिल्कुल ऑपोजिट अगर ऐसा व्यक्ति गलत रास्ते पर चलकर बेईमानी से धन कमाने की कोशिशें करने लगे तो जीवन में बड़ी दिक्कतें आ सकती हैं और तरक्की रुक सकती है। इसलिए जिनके हाथ पर भी ऐसा चिन्ह बनता है उसे हमेशा यही सजेशन देता हूं कि हमेशा सही रास्ते पर चलकर ईमानदारी से मेहनत से धन कमाएं ताकि आपके जीवन में ज़्यादा दिक्कतें ना आएं। आप देख सकते हैं हार्ट लाइन के ऊपर आपको कुछ छोटी-छोटी ऐसी ब्रांचेस नजर आएंगी जिसकी वजह से इमोशनल सेटबैक्स ऐसे व्यक्ति को जीवन में मिल सकते हैं। यहाँ पर आकर आपको ओवरलैपिंग्स नजर आएंगी, इस रेखा में कुछ हल्की ब्रेक्स बनती हुई नजर आएंगी। इस एरिया में चलकर जो नेटिव को लेटर एज में चलकर कुछ परेशानियां हार्ट की हेल्थ को देकर दे सकती हैं, जैसे ब्लड प्रेशर की, थायराइड, डायबिटीज, कोलेस्ट्रॉल जैसी दिक्कतें ओल्ड एज में चलकर ऐसे व्यक्ति को होने की संभावना रहती है जिनके हाथ में इस तरह की डाउनवर्ड ब्रांचेस हार्ट लाइन के नीचे की तरफ और ऐसी ब्रेक्स हार्ट लाइन में नजर आ रही हों। अगर हम बात करें इनकी मस्तिष्क रेखा की तो आप देख पाएंगे एक लंबी मस्तिष्क रेखा मौजूद है जिनके हाथ में, इस वजह से मेमोरी बहुत अच्छी रहेगी। लेकिन यहाँ पर आकर आप देख सकते हैं शुरुआती दौर में कुछ आइलैंड्स जैसी फॉर्मेशन, कुछ इस तरह का चेन्ड स्ट्रक्चर आपको इनकी मस्तिष्क रेखा में बनता हुआ नजर आएगा, जिसकी वजह से शुरुआती दौर में यंग एज में थोड़ा स्ट्रेस इनको अधिक रह सकता है। लेकिन अगर देखा जाए इनकी जो माइंड लाइन है आगे बहुत अच्छी है, इस एरिया के बाद आप देखेंगे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो शुरू में थोड़ा स्ट्रेस, थोड़ा तनाव इनको करियर की वजह से किसी न किसी वजह से रहने की संभावनाएं रहेंगी, लेकिन जैसे जैसे इनकी एज आगे बढ़ती जाएगी वैसे वैसे स्ट्रेस कम होगा और बहुत अच्छी तरक्की ये अपने जीवन में देख पाएंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं इनकी लाइन ऑफ लाइफ को, अच्छी लाइफ लाइन, एक लंबी जीवन रेखा इनकी हथेली में नजर आ रही है, जिसकी वजह से नेटिव की एज काफ़ी अच्छी रहती है। यहाँ से शुरू होने वाली यह रेखा आपको लगभग इस एरिया तक जो 75 के आसपास की एज को इंडिकेट करती है। लेकिन इस रेखा के अंत में जो फिश का सिंबल बन रहा है यह बहुत ही लकी माना जाता है। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की इनकी यह जो रेखा है कुछ इस तरह की शेप बनाती हुई आपको नजर आएगी, जिसको आप फिश का सिंबल कहते हैं। ऐसा चिन्ह केतु पर्वत के ऊपर अगर बन रहा हो तो जीवन में कई बार अचानक धन लाभ होते हैं। ऐसा फिश का सिंबल केतु माउंट के ऊपर बनने से नेटिव को शेयर मार्केट से, लॉटरी से, इंश्योरेंस या इनहेरिटेंस के जरिए धन की प्राप्ति जीवन में होती है। ऐसे व्यक्ति को लंबी दूरी की यात्राएं करने के भी कैसे कई मौके मिलते हैं। फॉरेन ट्रैवल भी ऐसे व्यक्ति के जीवन में एक से अधिक बार देखने को मिलते हैं। आप यहाँ पर देख पाएंगे इनका जो शुक्र का यानी वीनस का एरिया है काफ़ी उभरा हुआ आपको नजर आएगा। वीनस माउंट का इस तरह से उठा हुआ होना बहुत ही अच्छा संकेत माना जाता है। जिन लोगों का शुक्र पर्वत स्ट्रांग हो, ऐसे व्यक्ति को अपने जीवन में हर तरह की सुख सुविधाएं मिलती हैं, हर तरह के कंफर्ट्स को ऐसा व्यक्ति जीवन में एंजॉय करता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं। लेकिन कुछ ऐसी रेखाएं होना जिन्हें हम वरी लाइंस कहते हैं, शुक्र पर्वत के ऊपर ऐसी रेखाओं का होना अच्छा चिन्ह नहीं होता। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव को पारिवारिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है। नेटिव को अपने परिवार की तरफ से चिंताएं परेशान करती हैं और ये रेखाएं होने से रिलेशनशिप में भी दिक्कतों का सामना नेटिव को अपने जीवन में करना पड़ सकता है। इस तरह की रेखाएं होने से मैरिड लाइफ में भी थोड़ी इंस्टेबिलिटी नेटिव को आ सकती है। अगर हम इनके चंद्र पर्वत की बात करें तो आप देख पाएंगे चंद्र पर्वत का एरिया काफ़ी अच्छा नजर आ रहा है। जो थोड़ा स्ट्रेस रहेगा वो मस्तिष्क रेखा के यहाँ पर अफ्लिक्ट होने की वजह से रह सकता है। अदरवाइज चंद्र पर्वत के ऊपर कोई भी नेगेटिव चिन्ह नहीं है। कुछ इस तरह की रेखाओं का नीचे से ऊपर की तरफ बढ़ना जीवन में लंबी दूरी की यात्राएं देता है। अपने ही कंट्री में कई बार ऐसा व्यक्ति लंबी दूरी की यात्राएं करता है और इवन फॉरेन ट्रैवल करने के मौके भी इस तरह की रेखाओं की वजह से जीवन में कई बार नेटिव को मिलते हैं। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊँ, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पर मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।